नमस्कार and welcome you all to study IQ. मैं हूं prashant dhawan. कल रात को Russia की राजधानी मॉस्को पर एक बड़ा अटैक हुआ है। 60-70 के आसपास लोग मारे गए हैं, 150 से ऊपर लोग घायल हैं। और यहाँ पे आप देख पाओगे 60 killed over 100 injured in Moscow concert hall attack. जो वीडियो सामने आई है, जो मैं आपको अभी दिखाऊंगा, हॉरिफाइंग है और यकीन होता नहीं है कि Russia जो एक अपने आप में सुपर पावर है, इसकी कैपिटल में ये सब हो सकता है। ना अगर आप सोच रहे हैं कि ये सब किया किसने है, क्या Russia को इसकी वार्निंग नहीं आई, वार्निंग देखिए यूएसए ने Russia को भेजी थी। इंटरेस्टिंग बात मैं आपको बता रहा हूं, मैं लिटरली ये आर्टिकल पढ़ रहा था करीब एक डेढ़ हफ्ते पहले। मैंने उस वक्त पढ़ा कि यूएसए ने वार्निंग दी है Russia को कि एक पोटेंशियल एक्सट्रीमिस्ट अटैक हो सकता है मॉस्को में। यूएसए को यह तक पता था कि मॉस्को में ही अटैक होगा। सरप्राइजिंगली तब भी Russia में जो इंपॉर्टेंट लोकेशंस है, फॉर एग्जांपल इनका जो कॉन्सर्ट हॉल है, यहाँ पर सिक्योरिटी इंक्रीज नहीं करी गई और जो गनमैन है, जो आतंकवादी है, ये कॉन्सर्ट हॉल में चले गए और कई निहत्थे लोगों पर गोलियां चलाई। मैं जब वीडियोस देख रहा था, मुझे एक बार को एज एन इंडियन 26/11 की याद आई। हालांकि 26/11 मैग्नीट्यूड में काफ़ी बड़ा एक अटैक था, मगर Russia के केस में एटलीस्ट इनको वार्निंग तो मिली थी, परहैप्स ये अटैक ये रोक भी सकते थे। और यहाँ पे आप देख पाएंगे ये वीडियो, ये है Crocus City Hall Moscow region में। आप कह सकते हैं काफ़ी पॉश इलाका है और ये हाल हुआ है इस कॉन्सर्ट हॉल का। नाउ अब यहाँ पे आप समझ रहे होंगे कि क्यों मैं इसको 26/11 से कुछ हद तक कंपेयर कर रहा था, क्योंकि जिस तरीके से जो गनमैन है, जो मिलिटेंट्स है, ये अंदर चले गए, निहत्थे लोगों पर गोलियां चलाई, उसके बाद बॉम्ब्स भी एक्सप्लोड किए। ये शॉकिंग है कि आज के समय 2024 में ये सब हो रहा है मॉस्को सिटी में। और इस वीडियो में आप देख पाओगे लोग किस तरीके से बचकर भागे हैं इस कॉन्सर्ट हॉल से। एक बार गोलियां चलनी जब स्टार्ट हो गई थी, यहाँ पे आप देख पाएंगे ये माँ बेटे हैं, ये दोनों अभी यहाँ पर, ये गोलियां चल रही है पीछे से और जल्द से जल्द ये लोग भागने की कोशिश करते हैं बाकी लोगों के साथ। और अगर यहाँ पे आप सोच रहे हैं कि ये अटैक मोस्ट प्रॉब्ली यूक्रेन ने किया होगा, तो देखो नहीं, यूएसए और बाकी जो कंट्रीज़ हैं, यूएसए का जो मीडिया है स्पेशली, वो लोग यहाँ पे इल्ज़ाम लगा रहे हैं इस्लामिक स्टेट पर। वो लोग कह रहे हैं कि जो आईएसकेपी है, जो अफगानिस्तान में ऑपरेट कर रहा है, वहाँ से हो सकता है कि ये अटैक हुआ हो और जो ये अटैकर्स हैं ये तजिकिस्तान से आए हैं। जबकि ये आई I mean mean, समझना बहुत ही मुश्किल है एक जियोपॉलिटिकल कंटेक्स्ट में कि Russia पे क्यों अटैक किया जाएगा एसकेपी द्वारा। डजेंट मेक एनी सेंस, क्योंकि Russia ऑलमोस्ट आप कह लीजिए बहुत हद तक इसराइल के अगेंस्ट खड़ा हुआ है और काफ़ी जगह इन्होंने गाज़ा को सपोर्ट करने की भी कोशिश करी है चाइना के साथ। तो Russia पे सडनली अटैक क्यों कर दिया जाएगा, कुछ इसकी सेंस बन नहीं रही। और एक प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने इस अटैक की निंदा करी है। यहाँ पे आप देख पाएंगे tweet, we strongly condemn the heinous terrorist attack on Moscow. Our thoughts and prayers are with the families of the victims. India stands in solidarity with the government and the people of Russian Federation in this hour of grief. ना मोदी जी ने ये बात यहाँ पर मेंशन करी। मोस्ट प्रॉब्ली चाइना की तरफ से भी एक स्टेटमेंट आएगी, शी जिनपिंग भी कहेंगे कि बहुत बुरा हुआ, कुछ और कंट्रीज की तरफ से भी आएगी ये स्टेटमेंट, मगर वेस्ट ज़्यादातर चुप है। यूएसए, जर्मनी, फ्रांस वगैरह वो सब कुछ अभी के लिए निंदा तक भी नहीं कर रहे इस अटैक की, जो मेरे हिसाब से गलत है। आतंकवादी हमला होता है जहां पे मासूमों की मौत होती है, उनके लिए तो एटलीस्ट एक बार को आप इस अटैक की निंदा कर सकते हो। और दूसरी बात मैं आपको यही बताता हूं, अगर हम 2017 में जाए ना, तो अंडर डोनाल्ड ट्रंप यूएसए जब इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करता था Russia को एक अटैक की कि आपके देश में अटैक हो सकता है, वो इंफॉर्मेशन इतनी एक्यूरेट, इतनी सटीक होती थी कि Russia वो अटैक रोक भी लेता था। मैं आपको एग्जांपल दिखाता हूं। यहाँ पे आप देख पाओगे 2017 का मैं आपको आर्टिकल दिखा रहा हूं। व्लादिमीर पुतिन ने पर्सनली डोनाल्ड ट्रंप का thank किया था। क्यों? क्योंकि सीआईए ने एक प्रॉपर टिप दी थी कि एक आतंकवादी हमला हो सकता है। इन्होंने एक्चुअली प्रॉपरली बता भी दिया था कि कहां पे ये हमला हो सकता है, किस टाइम हो सकता है, और Russia ने टाइम पे एक्ट करके ये अटैक रोक दिया। और मैं आपको ये बता दूं, उस टाइम प्लान ये था आतंकवादियों का कि कजान कैथीड्रल एक बहुत बड़ा चर्च है, एक्चुअली कैथीड्रल चर्च ही बड़ा होता है, वहां पर ये एक बॉम्ब ब्लास्ट करने वाले थे। और सेंट पीटर्सबर्ग जो Russia का सेकंड लार्जेस्ट सिटी है, उसके कई इलाकों में ये अटैक करने वाले थे। ये बड़ा टेररिस्ट अटैक Russia रोक पाया था यूएसए की हेल्प से। इस पर्टिकुलर केस में मुझे ये भी यहाँ पर लग रहा है यूएसए ने उतना ज़्यादा अच्छा इंटेलिजेंस इनपुट Russia को दिया नहीं जो ट्रंप के टाइम में आया करता था। और अगर यहाँ पे आप सोच रहे हैं कि यूएसए को कैसे पता लग जाता है कि एक बड़ा अटैक होने वाला है, तो इसका जवाब मैं आपको दे देता हूँ। यूएसए के बहुत सारे स्पाइज हैं जो डिप्लॉयड हैं Russia में, Russia के बहुत सारे जासूस हैं जो डिप्लॉयड हैं यूएसए में। तो इनको काफ़ी बार ना एक दूसरे के बारे में कि उस कंट्री में क्या हो रहा है इन डिटेल पता होता है कि कहाँ पे मूवमेंट हो रही है, कुछ अटैक हो सकता है नहीं हो सकता। आ, मैं एक एग्जाम्पल के लिए आपको बता रहा हूँ, अमेरिकन हिस्ट्री का जो सबसे बड़ा आतंकवादी हमला हुआ था 9/11 का अटैक, सितंबर 11 अटैक, उसके बारे में व्लादिमीर पुतिन ने वार्निंग दी थी यूएसए को कि ऐसा एक अटैक हो सकता है। तो ये मैं आपको बस बता रहा हूँ, यहाँ पे ये अज्यूम मत कर लेना कि अच्छा यूएसए ने पहले ही वार्निंग दे दी थी तो क्या पता यूएस ने ही ये अटैक करवाया होगा। Not necessarily, I mean मैं यहाँ पे बिल्कुल कुछ रिजेक्ट भी नहीं कर सकता किसी थ्योरी को, मगर मैं आपको बता रहा हूँ कि किस तरीके से इन द पास्ट ये सब चीज़ें हुई हैं। और अगर यहाँ पे आपका क्वेश्चन ये है कि अब रशियंस क्या करेंगे, तो मैं आपको ये बता दूं, दिमित्री मेदवेदेव जो Russia के डेप्यूटी चेयरमैन हैं of the Security Council of the Russian Federation, Vladimir Putin के काफ़ी करीबी हैं, इन्होंने ये कहा है कि अगर ये पता लग गया कि इस अटैक का कहीं ना कहीं से कनेक्शन था कीव रजीम के साथ, मतलब यूक्रेन के साथ, तो हम बिल्कुल किसी को माफ़ नहीं करेंगे, हम सभी टेररिस्ट को डिस्ट्रॉय कर देंगे। ये इन्होंने बातें यहाँ पर कही है। और उसके अलावा मैंने एक बात ये भी नोट करी है कि रिसेंटली Russia ने पहली बार ये शब्द यूज़ किए हैं, वी आर एट वॉर। यहाँ पे आप देख पाओगे आर्टिकल क्रेमलिन जो रशियन गवर्नमेंट का केंद्र है, इन्होंने ये कहा है कि Russia in a state of war with Ukraine for the first time. इससे पहले Russia हर बार कहता था कि ये एक मिलिट्री ऑपरेशन हो रहा है, चाहे सारी दुनिया यही कहे कि ये वॉर ही तो है, अब वॉर इससे ज़्यादा और क्या होगी कि यूक्रेन बेलगोरोद पे अटैक कर रहा है, Russia अटैक कर रहा है यूक्रेन पर, बट अब Russia ऑफिशियली कह रहा है कि we are in a state of war. इससे देखिए इवेंचुअली न्यूक्लियर वेपन्स यूज करने का जो रास्ता है थोड़ा और खुल जाता है। मैं यहाँ पर यह बिल्कुल नहीं कहूँगा कि Russia बिल्कुल बहुत जल्दी यूज़ कर लेगा ये सब, बट एक बार को आप कह लीजिए जो एक ऑब्स्टेकल था वो रास्ते से और हट जाता है। Russia right now is in a state of war with Ukraine. और अब जो रिसेंट अटैक हुआ है, इस अटैक के बाद कोई बड़ी बात नहीं है कि Russia के जो आम नागरिक हैं वो भी गुस्से में, आक्रोश में अपनी सरकार को कहे कि कुछ अब बड़ा कदम लो, हमें बहुत ज़्यादा तरीके से अटैक किया जा रहा है। तो अभी के लिए मैं यहाँ पर यही कहूँगा, एज एन इंडियन हमारी प्रेयर्स हैं विद Russia, और मैं उम्मीद करूँगा कि आप लोग भी कमेंट सेक्शन में लिखोगे इसके बारे में, क्योंकि हैवी लॉस हुआ है Russia को, कोई बड़ी बात नहीं है कि मृतकों का जो नंबर है ये सत्तर अस्सी से बहुत ऊपर पहुंच जाए, क्योंकि कई लोग अभी हॉस्पिटल में हैं डेढ़ सौ के ऊपर। तो एक बड़ा अटैक हुआ है Russia पे, Russia एक मुश्किल दौर से गुजर रहा है। And as our prime minister said, हम लोग इस पर्टिकुलर केस में कभी भी ये नहीं देखेंगे कि good terrorism, bad terrorism, terrorism is terrorism, और जो Russia के साथ हुआ है ये बहुत गलत है। और फाइनली यहाँ पर मैं ये भी ऐड कर दूं कि studyiq की होली सेल स्टार्ट हो चुकी है, प्राइसेस में एक ह्यूज ड्रॉप देखने को मिला है, तो ये बेस्ट टाइम है studyiq के कोर्सेज परचेज करने का। आपको सिंपली क्या करना है, कमेंट सेक्शन में जाइए, यहाँ पे आपको ये लिंक मिल जाएगा, ये लिंक पे यहाँ पे आपको करना है क्लिक, और फिर आपके सामने खुल जाएगा ये पेज, और यहाँ से आप यूपीएससी कोर्स परचेज कर सकते हैं जो प्रीलिम्स, मेंस, इंटरव्यू तीनों पार्ट में आपका साथ देगा। studyiq के देखिए कोर्स में खास बात ये होती है, आपका प्रीलिम्स क्लियर हो गया, मेंस में आप पहुंच गए, मेंस के लिए आपको दिल्ली में studyiq इनवाइट करेगा, आपको एकोमोडेशन, आपका जो खर्चा है studyiq उठाएगा, और उसके बाद इंटरव्यू तक आपको पहुंचाने की कोशिश की जाएगी बाय studyiq। तो एक पूरा कॉम्प्रहेंसिव कोर्स है ये, सिर्फ ऐसा नहीं है कि बस प्रीलिम्स तक आपका साथ देगा, prelims to interview, that is why it is called P to I course. और जो यहाँ पे प्राइस लिखा है चौंतीस हजार का, ये पे करने की जरूरत नहीं है। सिंपली यहाँ पर क्लिक करिए थ्री ऑफर्स पर, और यहाँ पे आपको दिख जाएगा एंटर कूपन कोड। इस जगह पे अगर आप डालेंगे पी डी टेन तो प्राइसेस गिरना शुरू हो जाएंगे, सीधा बाईस हजार रुपये में आप ये कोर्स कर सकते हैं परचेस। ये कोर्स आपका तीस महीने तक वैलिड रहेगा। So this is the best time to buy this course. अभी होली का डिस्काउंट भी चल रहा है। Use the code P D ten and save money. और इसी नोट के साथ यह है वीडियो का अंत। Thank you for listening and as I always say, may the gods watch over you.